नमाज़कार दोस्तों वेलकम बैक टो और चैनल दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में जे से से पिजीटी रिजल्ट के रिगार्डिंग मेरे रिजल्ट को लेकर क्या अपडेट है आज का तो इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं तो वीडियो महते तक बने रहेगा और साथ ही साथ आपको बताएंगे रिजल्ट पे तो बात करेंगे दोस्तों और साथ ही साथ बात करेंगे इसके कट आफ को लेकर ठीक है कट आफ को लेकर भी चर्चा करेंगे किस तरीके से कट आफ जो है आपको देखने को मिल सकता है पीजीटी में कौन से PDF है आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं तो इसके बारे में बताएंगे कौन कौन से डाकुमेंट से हैं जो आपको अभी से बनवाक रखने हैं तो इसके बारे में भी चर्चा करेंगे अब देखें document verification के लिए documents जो आपको बनवाना है वो पहले से बनवा कर रखना है ठीक है क्योंकि होता क्या है मेर भई कि आपका जो documents है आप पहले से नहीं बनवा कर रखते हैं आप सोचते हैं कि जब result जारी होगा तो कुछ समय दिया जाएगा देखिए समय तो आपको मिलता है लेकिन इतना बहुत जाब जादा समय नहीं मिलता है कि आपको बहुत जादा समय दिया जाएगा कि आप उत्रे समय में अपना जो भी blasting verification के लिए जीतने भी documents है आप तयार कर सको ठीक है मेरे बै कुछ documents ऐसे होते हैं जिनको बनवाने में काफी ज़्यादा समय लग सकता है तो ऐसे मैं हम आपको इस वीडियो के माद़ाएंगे यह कौन कौन सा documents है जो आपको पहले सही बनवाकर रखने है ठीक है उस चीज पर भी चर्चा करेंगे तो वीडियो मांतर तक बने रहीएगा मेरे भाई सारी मुद्ध पर चर्चा करेंगे बीना स्किप किये हुए वीडियो को पूरा देखिएगा लाइक वगरा नहीं किये हैं तो कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि जितने भी लैटेश डब्डेट होते हैं हम आपको इस चैनल पर प्रोड़ करते रहते हैं तो ऐसे में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आईए एक एक करके सारी चीजों पर चर्चे करते हैं तो हमेर भी जब से पहले बात कर लेते हैं हम इसके cut off को लेकर कि आपका जो cut off किस तरीके से देखनों को मिल सकता है फिर इसके बात बताते हैं आपको इसके result के बारे में क्या update है फिर document verification पर भी बात करेंगे आईए सबसे पहले जान लेते हैं कि इसका जो cut off ए किस तरीके से देखनो को मिल सकता है तो आईए सबसे पहले इसके बारे में बतादेते हैं अभाँ सबसे पहले बात कर लेते हैं subscription की cut off की तो अगर आप your category से बिलॉंग करते हैं 132 से 135 प्रशन अगर आपने सही कर दिया है तो आपका हो जाएगा ठीक है BC2 की अगर हम बात करें तो 122 से 125 प्रशन अगर आपने सही कर दिया है तो हो जाएगा BC2 की अगर बात करें कि सर BC2 में कितना cutoff देखने को मिल सकता है तो यह 125 से 128 प्रशन अगर आपने सही कर दिया है तो आपका हो जाएगा ठीक है analysis किया गया cutoff है मेरे भाई ऐसा कुछ नहीं है अगर आपको लगता है कि ऐसा कुछ भी बता दे रहे हैं तो ऐसा कुछ नहीं है analysis किया गया cutoff है आप देख लीजिए अगर इतने प्रशन अगर आपके सही बन रहे है तो हो जाएगा 85 से 90 की बीच में आपको देखने हो को मिल सकता है इससी काटिगरी में इस्टी काटिगरी के अगर बात करें तो 72 से 75 अब देखिए जितना भी हम cutoff बता रहे हैं यह संस्कृत का है ठीक है तो EWS का cutoff बता देते हैं EWS की बात करें तो 126 से 130 प्रशन अगर आपने सही कर दिया है तो आपका हो जाएगा ठीक है बिलकुल निशिंत रहे हैं आपका हो जाएगा तो यह थब यह संस्कृत का cutoff बात कर लेते हैं फिजिक्स की फिजिक्स सब्जेक्ट जो आपका था भातिक बिग्यान ठीक है इसमें जो आपका cutoff एक इस तरीके से देखनों क मिल सकता है UR कटेग्री से अगर आप बिलाउं करते हैं 102 से 105 प्रशन अगर आपने सही कर दिया है तो आपका हो जाएगा ठीक है यह प्रशनों की संख्य है मेरे भई और अगर बात करें BC1 की 94 से 96 अगर आपने प्रशन सही कर दिया है तो आपका हो जाएगा BC2 की अगर बात करें तो उन 98-100 प्रश्णगर आपने सही कर दिया है तो आपका हो जाएगा ठीक है और अगर बात करें इससी कटेगरी की तो इससी कटेगरी में आपका जो cut-off है 82-85 तक देखने को मिल सकता है और HD की बात करें तो HD कटेगरी में रह सकता है 70-75 और अगर बात करें EWS की तो यह EWS में जो आपका cut-off है 95-98 तक आपको देखने को मिल सकता है ठीक है तो कुछ निमना परकार से physics का जो cut-off है देखने को मिल सकता है बात कर लेते है math की तो math का जो cut-off है किस तरीके से देखने को मिल सकता है UR category के अगर बात करें तो 96-100 प्रशन अगर आपने सई कर दिया है ठीक है तो आपका हो जाएगा और BC2 के अगर बात करें दोस्तों तो BC2 में आपका जो cut-off है रह सकता है 90-93 ठीक है और अगर बात करें BC1 की किसर BC1 में किस तरीके से रह सकता है तो 88-90 अगर प्रशन अगर आपने सई किया है तो आपका हो जाएगा BC के अगर बात करें किसर BC के तरह रह सकता है तो 75-78 प्रशन अगर आपने सई किया है तो हो जाएगा ST की बात करें ये SC का था ठीक है ST की अगर बात करें तो 70-72 प्रश्ण अगर आपने सई कर दिया है तो हो जाएगा EWS की बात करें मिर भाई तो 88-90 प्रश्ण अगर आपने सई किया है तो आपका हो जाएगा EWS का cutoff लगभग BC1 के करीब जाता है थोड़ा से 1-2 प्रश्ण आगे पीछे हो सकते हैं अब देखिए जितना cutoff हम आपको बताएं है अगर 1-2 प्रश्ण आपके कम भी बन रहा है तो भी आप समझिए कि आपका हो सकता है क्योंकि अगर आपका paper hard shift में conduct कराया गया होगा तो after normalization आपके marks बढ़ जाएंगे ठीक है तो ऐसा में यह मत सोचिए कि एक दो प्रश्ण अकर आपके कम बन रहा है तो कि हमारा नहीं उपाया का सर्थ तो ऐसा कुछ नहीं मिरभई आपका भी हो सकता है ठीक है अब बात कर लेते हैं DV के documents को लेकर की सर्थ कौन कौन से documents जैसा है जो हमको बनवाक रखने हैं कौन कौन से डाकुमेंट से लगेंगे डीविक लिए तो आईए इसके बारे में आपको बता देते हैं मेरा भाई अगर आप चाहते हैं कि डीविक लिए कौन कौन से डाकुमेंट से जो हमको बनवाक रखने हैं तो अपने आप तो आप अपने Chrome browser को कुछ इस तरह किस open किजेगा और आप यहां पर simply search किजेगा spy solution ठीक है यह एक ऐसा website है मेरे भाई जितने भी latest update होते हैं हम आपको यहां पर provide करते रहते हैं तो आप scroll करके नीचे जाएंगे तो आपको यहां पर देखनों को मिल जाएगा जैसे को दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं अब देखिए इसी सब्ता में हम क्यों कह रहे हैं किस बेस पर कह रहे हैं कि आपका जो result है इसी सब्ता में देखनों को मिल सकता है मेरे भाई देखिए जब आपका response की जारी किया गया तो इसमें बहुत से option इधर उधर हो चुके थे तो वहाँ पर जब इस चीज को लेकर छात्रों ने आयोग पर धरना दिया आयोग पर विजिट किया जब उन्होंने सचीव जी से मुलाकात की तो वहाँ पर अपनी problem को अपनी समस्याओं को उन्होंने बताया सचीव जी से तो वहाँ पर सचीव जी के द्वारे देखी क्या अस्वासन दिया गया तो वहाँ पर सचीव जी ने खुद बोला कि यह देखिया ऐसा है अगर आप सही है तो इस पर action लिया जाएगा और आपका जो डिवी का process है वो इसी महीने के अंत में करा लिया जाएगा तो इसका आई जा रही है कि आपका जो जे एसे सी पीजीटी का result है वो इसी सब्ता में देखनों को मिल सकता है ठीक है अब बात कर लेते हैं दोस्तों पीजीटी डीवी लिस्ट के बारे में बहुत से candidates हम से पूछ रहते हैं कि सर कौन कौन से documents जो है बनवा कर रखने हैं तो मिर भाई आप यहां पर देख सकते हैं चोथे नंबर पर आपको एक लिंक दिखाई दे रहा होगा ठीक है जे एसे सी पीजीटी डीवी लिस्टे दोजर तेइस जब आप इस पर क्लिक करेंगे मेर भाई तो आप से जो है डाउनलोड करने का option पूछेगा तो आप यहां से इसको आपको लेकर जाने है मेर भई दूसरा point आप यहांपर पड़ सकते हैं ठीक है तो दूसरा point एक बार आपको दिखाते हैं आप यहांपर देख सकते हैं अभिहरती जाच है तो निमलिखित परमारपत्रों की मूल परती एक स्वै हस्तार श्रीत छाय परती की साथ तथा हाल मे खिचा गया दो पासपोर्ट अकार का रंगेन फोटो को लेकर उपस्थित होंगे जो अभ्यार्थी पत्रों की जाच में उपस्थित नहीं होंगे या वांचित प्रमाड पत्र प्रस्तुत नहीं करेंगे उन्हें अलग से समय नहीं दिया जाएगा तथा उनके उमिद्वारी समाप्त करने पर आयोग निरड़ें जो है ले सकता है जाच हितु वांचित प्रमाड पत्रों की सूची निचे अंकित है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन कौन से डाकुमेंट से जो आपको लेकर जाने है आप यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिक, उतिरड़ता, प्रमाड पत्र, मूल परती मूल परती मतलब होता है आपका ओरिजनल ठीक है जितने भी डाकुमेंट्स आपको यहाँ पर दिये गए दोस्तों आपको ओरिजनल लेकर जाने हैं अगर आपसे फोटो कॉपी वहाँ पर मागा जाएगा तो आप उसे दे देजिएगा ठीक है, तो लेकिन जितने भी डाकुमेंट्स आपको लेकर जाहिएगा सारे के सारे ओरिजनल होने चाहिए, ठीक है तो कुछ इस तरीक एक इन्फोर्मेशन है मेरे भई तो आप इसे डाउनलूड करके पढ़ सकते है कि कौन कौन से डाकुमेंट्स है जो आपको रेडी करवा के रखने है तो आई होप दोस्तों सारी चीज़े क्लियर हो गई होगी वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भई लाइक कर दें और चैनल पर अगर पहली बार है और चैनल पर अगर पहली बार वीजिट किया है तो सब्सक्राइब जरू कर लें आगे जैसा भी अप्डेट होगा आपको इन्फर्म करेंगे तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेजेगा मिलता है किसी नक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहे